नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel smart agriculture में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप makka_ki_growth किस प्रकार से बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, अगर makka_ki_growth शुरुआत से अच्छी होगी तो अंत में उसकी पैदावार भी बहुत अच्छी निकलेगी। तो इसलिए हम इस वीडियो में दो खाद के बारे में बताएंगे जिसका प्रयोग करने से makka_ki_growth बढ़ेगी। तो आप वीडियो को अंत तक देखना और आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को पसंद ज़रूर करें और यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास जो घंटे के निशान आया होगा उसे भी दबा दीजिए। अब बात करते हैं makka_ki_growth किस प्रकार से बढ़ा सकते हैं। आपको जो ये वीडियो में मक्का दिखाई दे रही है, ये मक्का हमारी है। इसकी बुआई किए हुए लगभग बीस दिन हो गए हैं और यह अब इस कंडीशन में है। अब इसको ग्रोथ की आवश्यकता है, तो अब इसकी ग्रोथ किस प्रकार से बढ़ेगी। तो दोस्तों, ग्रोथ बढ़ाने के लिए हमें कुछ खाद डालना चाहिए और हमें खाद डालने से पहले दो काम पहले करना चाहिए। पहला काम ये करना चाहिए कि हमारे खेत में एक भी खरपतवार नहीं होना चाहिए। दोस्तों, हमारे इस खेत में हमने एक बार कुल्पा निकाल लिया है, फिर भी इसमें कहीं कहीं पे खरपतवार हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, पहले इस खेत से खरपतवार को पूरी तरीके से ख़त्म करेंगे। हम इसमें कुल्पा निकालेंगे एक बार और उसके बाद हम इसकी निड़ाई गुड़ाई करेंगे। उससे क्या होगा कि पूरे खेत से खरपतवार मुक्त हो जाएंगे। फिर इसमें हम खाद डालेंगे। दोस्तों, खरपतवार मुक्त करने का फ़ायदा यह होगा कि हम जो खाद डालेंगे वो सिर्फ हमारे पौधे को ही मिलेगा। अगर खरपतवार खेत में मौजूद होंगे तो वो कुछ, कुछ परसेंट खाद खरपतवार भी ग्रहण करेंगे, जिससे हमारे पौधे को पर्याप्त खाद नहीं मिल पाएगा। और दोस्तों, दूसरी चीज़ ये है कि आपके खेत में जितने पौधे की आवश्यकता है उतने पौधे ही रखना चाहिए। दोस्तों, मेरे कहने का मतलब है, जब हम बुआई करते हैं तो कहीं कहीं पर दाने बहुत ज़्यादा गिर जाते हैं, जिसके कारण मक्का के पौधे ज़्यादा पास-पास हो जाते हैं। तो इसलिए आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि पौधों की उचित दूरी बनाए रखना है। जैसा कि आपको मैं बताऊं तो ये यहाँ पर एक, एक पौधा यहाँ पर है, एक यहाँ पर, दो यहाँ पर और एक यहाँ पर। तो इसमें आपको पौधों की एक दूरी बनाए रखना है। इस पौधे को उखाड़ लेना है, ऐसे पौधे को उखाड़ लेना है। तो इससे क्या हुआ कि इस पौधे के बीच में और इस पौधे के बीच में कुछ दूरी बन गई, जिससे मक्का अच्छे तरीके से ग्रोथ करेगी। दोस्तों, हम भी ऐसा करने वाले हैं तो आपको भी ऐसा करना चाहिए। अब दोस्तों बात करते हैं कौन सा खाद डालना चाहिए। तो दोस्तों, मक्का में ग्रोथ के लिए पहला खाद तो होता है यूरिया। हमें एक बीघा में पच्चीस किलोग्राम यूरिया तो डालना चाहिए। अब यूरिया के साथ हमें और क्या डालना चाहिए, तो आप पीआई कंपनी का जो बायोविटा आता है, उसकी जो चार किलोग्राम का बायोविटा आता है तो उसको आप एक बीघा में डालिए। एक बीघा में डालोगे तो उससे क्या होगा कि बायोविटा एकदम प्राकृतिक उप-, उत्पादों से मिलकर बनता है। उसमें साठ से अधिक यौगिक तत्व होते हैं जो हमारे पौधे के लिए बहुत ही आवश्यक होते हैं।
तो इसलिए आप एक बीघा में चार किलोग्राम बायोविटा ज़रूर डालना। अब डालना कैसे है, अगर क्या आप हाथ से छिड़काव करना है या फिर आपको पौधे की जड़ में रखना है, तो आप इसके बारे में बात करें तो आपको पहले तो दोनों खाद को अच्छे तरीके से मिला लेना है। मतलब आपको एक पाल बिछाना है, उसमें 20 किलोग्राम, 20 से 25 किलोग्राम आपको यूरिया डालना है, फिर उसमें बायोटा डालना है, फिर दोनों को अच्छे तरीके से मिला लेना है। मिलाने के बाद आपको क्या करना है कि अगर आप चाहे तो हर पौधे की जड़ में, आप चाहे तो हर पौधे की जड़ में यूरिया डाल सकते, यूरिया डाल सकते हैं, यानी कि वो खाद डाल सकते हैं। और अगर आप चाहे तो आप छिड़काव कर भी इनका प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरे हिसाब से अगर आप पौधे की जड़ में खाद डालोगे तो वो उससे अच्छा और ज़्यादा रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।